हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्य मंत्री के रूप में उन्होंने राजधानी गांधिनगर गुदिया गांधिनगर रेलवे स्टेशन की हो चुकी है काया बलट पर इस capital city को मिलने जा रहा है पहला re-developed गांधी नगर capital station एरपोर्ट की तर्ज पर बना ये station है सुविधाओं और सुंदर्ता का modern संगम यहाँ platform को जोडते हैं अंदर पास hanging lights, vertical और मनोहग garden बढ़ाते हैं beauty और utility शिशु आहार कक्ष, प्राथमिक उपचार room, special प्रार्थना कक्ष, multi-purpose hall, subway, escalators और आधनिक parking बढ़ाएंगे याधरी सुविधान इस station के ऊपर हिस्थित है 318 रूम से सज्जित होटल भी मतलब की होटल, स्टेशन, दांडी कुटी, महात्मा मंदिर और स्वर्णिम पार्क इन सभी का नजारा मिलेगा एक कतार में इतना ही नहीं, प्रधान मंत्री जी के दूरदर्शी नित्रित्म में, गुजरात की रेल कनेक्टिविटी को और सुलब बनाने के लिए भारती रेल ने किया है 264 किलोमेटर लंबे सुरेंद्र नगर पीपावाव खंड का विद्यूति करण भी इस रूट के द्वारा पीपावाव बन्दरगाह के भारी फ्रेट लोडिंग वाली डबल स्टैक कंटेनर ट्रेनों का उत्तर भारत की ओर निर्बाध परिचालन संभव हो सका है इसके साथ ही 55 किलोमेटर के महिसाना वरेठा रेल खंड का विद्यूति करण सहित प्रॉट गेज में आमान परिवर्तन किया गया है परियोजना के अंतरगत महिसाना जिले का वड़नगर रेलवे स्टेशन इस खंड का एक महत्वपूर स्टेशन है यहां आकर्शक स्टेशन भवन के साथ सभी आवश्यक यात्री सुविधाएं उपलब्ध कराई गई है आज प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं विखास के ये सभी कार राश्ट्र को समर्पित री डेवेलप्ट गांधिनगर कैपिटल स्टेशन और 318 कमरेवाला होटल सुरेंद्र नगर पीपवाव के बीच रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन वर्धनगर स्टेशन के साथ महसाना वरेठा के बीच इलेक्ट्रिफाइड प्रॉट गेज लाइन फ्लैग ओफ गांधिनगर से वरेठा के बीच मेमू सेवा गांधी नगर वारानसी के बीच नई साप्ताहिक सूपरफास ट्रेंग गांधी नगर को लगेंगे चार चांद गुजरात को मिलेगा विकास अबाद